लोगसभा चुनाव 2019 में पार्टियों के प्रचार प्रसार का दौर शुरू हो चुका है हर एक पार्टी अलग अलग चुनावी सीट पर जाकर अपने पार्टी का प्रचार करती नजर आ रही है इसी दोरे में प्रधार मंत्री नरेंडर मोदी जा पहुचे है कॉंग्रिस के गढ़ अमेठी प्रधार मंत्री नरेंडर मोदी ने कॉंग्रिस अध्यक्ष राहूल गांदी की संसदिय सीट अमेठी से ही रविवार को उन पर ही निशाना साधा पीम नरिंद्र मोदी ने राहुल गांधी पर वार करते हुए कहा कि राहुल गांधी घूम घूम कर मेडिन उज्जैन, मेडिन इंदौर और मेडिन जैपूर करते रहते हैं लेकिन यह मोदी है जिसने मेडिन अमेठी को सच कर दिखाया है नरिंद्र मोदी ने आधुनिक क्लाशनिकोव 203 राइफलों के निर्माड के लिए ओर्डिनेंस फैक्टरी का लोकारपड अमेठी में किया और उसे करते हुए मोदी ने कहा कि 1500 लोगों को फैक्टरी में रोजगार दिया जाएगा इतना ही नहीं प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने अमेठी के लिए 538 करोर रुपे के प्रोजेक्ट को भी लॉंज किया पीम नरेंडर मोदी ने कहा कि आपने हमें प्यार दिया है भले हम यहां से जीते नहीं पर इसका मतलब यह नहीं कि हम यहां की जनता के लिए कोई कदम नहीं उठाएंगे SPN 9 Newsroom से रक्षा की रिपोर्ट